हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ Reasoning का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, कथन और निष्कर्ष। तो ये प्री में तो इसके क्वेश्चन नहीं आते हैं, मेंस में आते हैं। तो मैंने मेंस के जितने भी मॉक लगाए या प्रीवियस ईयर टेस्ट दिए, उससे मैंने स्क्रीनशॉट ले रखे थे इस टॉपिक के, और उसके मैं अलग अलग टाइप्स आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको ज़रूर हेल्प करेगा, और कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसा लगा।
हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आता है, कथन, भारत बनाम ऑस्ट्रेलिया के एक दिवसीय मैच में भारतीय टीम द्वारा लिए गए कुल विकेट आठ थे, उनमें से चार भारतीय बल्लेबाजों द्वारा लिए गए थे। और इसका निष्कर्ष है, फर्स्ट, आखिरी ओवर बल्लेबाज द्वारा फेंका गया। देखिए हमारे कथन में कहीं से भी ये चीज़ नहीं पता चल रहा है कि जो आखिरी ओवर है वो बल्लेबाज द्वारा फेंका गया था, कहीं पे भी नहीं लिख रखा कि बल्लेबाज ने फेंका था आखिरी ओवर, तो इससे हम तो इसे हम सही नहीं मान सकते। और सेकंड क्या बोल रहा है, टीम में थर्टी परसेंट बल्लेबाज है। देखिए हमें कथन में ना तो हमें टोटल क्रिकेटर्स की संख्या दे रखी है, ना ही ये बता रखा है कि कितने गेंदबाज थे कितने बल्लेबाज थे। अगर इनकी संख्या दे रखी होती तो हम आराम से परसेंटेज निकाल लेते कि कितने बल्लेबाज है कितने गेंदबाज है। क्वेश्चन में तो सिर्फ और सिर्फ इतना बता रखा है कि आठ विकेट थे और चार भारतीय बल्लेबाज द्वारा लिए गए थे, तो इससे हम डिसाइड नहीं कर सकते कि भाई थर्टी परसेंट बल्लेबाज थे, तो ये भी रॉन्ग हो गया। तो हमारा आंसर क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन, न तो एक और न ही दो अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, कथन, डराना धमकाना छात्र को शारीरिक, मानसिक और भावनात्मक स्तरों पर प्रभावित कर सकता है। और इसकी क्रियाविधि क्या है, फर्स्ट है, बच्चे को धमकाने की घटनाओं को अनदेखा करना चाहिए। देखिए ये गलत है, हमारा कथन बोल रहा है कि डराने धमकाने से बच्चे के ऊपर मानसिक और भावनात्मक प्रभाव पड़ेगा, लेकिन जब हम ऐसी घटनाओं को अनदेखा कर देंगे तो बच्चे के ऊपर कितना नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा और वो सुसाइड तक कर सकता है। इसलिए हमें अनदेखा तो कतई नहीं करना चाहिए, उसके ऊपर लीगल एक्शन लेना चाहिए। और सेकंड ऑप्शन आता है, हम स्कूलों को धमकाने के मामलों के खिलाफ स्पष्ट और लागू करने योग्य नियम निर्धारित करने चाहिए। हाँ, ये चीज़ एकदम सही है, अगर स्कूल ऐसे नियम बना देगा तो बच्चों को कोई इजीली धमका नहीं पाएगा और वो फ्रीली अपनी लाइफ जी पाएंगे। तो हमारा आंसर क्या होगा, सेकंड ऑप्शन, केवल दो अनुसरण करता है। देखिए हमें एक चीज़ ध्यान रखनी है हमेशा कि कथन और क्रियाविधि पूछे तो क्रियाविधि का मतलब क्या होता है कि जो हमारा कथन है उसके अकॉर्डिंग हम क्या एक्शन ले सकते हैं, क्या कार्रवाई कर सकते हैं जो हमारे लिए सही होगी। लेकिन वही अगर कथन और निष्कर्ष होता तो उसके अंदर क्या होता कि हमारे कथन में जो लाइन लिखी होती बस वही चीज़ सही मानी जाती, उसके अलावा हम साइड से अपने मन से चाहे वो चाहे वो बात कितनी भी सही हो या चाहे कितनी भी गलत हो, हम मन से ऐड नहीं कर सकते। जितना कथन में लिखा उसके अकॉर्डिंग ही हमारा निष्कर्ष होगा। लेकिन क्रियाविधि में क्या होता है कि कथन के अकॉर्डिंग हम कितनी चीज़ें सोच सकते हैं, कौन-कौन सी चीज़ें हमारे लिए राइट है, वो चीज़ें मायने रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कथन, परिवारों के लिए प्रेम विवाह अरेंज मैरिज से बेहतर है। और तर्क है इसमें, फर्स्ट, हाँ क्योंकि अरेंज मैरिज पुरानी हो चुकी है। देखिए ये तो कोई रीज़न नहीं हुआ कि अरेंज मैरिज पुरानी हो गई इसलिए वो लव मैरिज से ज़्यादा खराब है या फिर लव मैरिज ज़्यादा बेटर है उससे। तो फर्स्ट तो हमारा वैसे ही रॉन्ग हो गया। और सेकंड है, नहीं क्योंकि प्रेम विवाह कभी-कभी पारिवारिक समर्थन नहीं जीत सकते। हाँ ये राइट है। और ये राइट क्यों है, क्योंकि देखिए लव मैरिज को आज भी कई परिवारों में, कई समाज में अलाउड नहीं किया जाता, सिर्फ और सिर्फ अरेंज मैरिज को ही मान्यता दी जाती है। जो इंसान लव मैरिज कर लेता है उसे समाज से बाहर निकाल देते हैं या तो, और या पेरेंट्स भी बात नहीं करते ज़िंदगी भर। तो इस अकॉर्डिंग देखा जाए तो हमारा सेकंड ऑप्शन राइट होगा, केवल दो सबल है।
राजनीति भारतीय मीडिया में सबसे अधिक चर्चित विषयों में से एक है और इसका निष्कर्ष है फर्स्ट, प्रत्येक भारतीय को राजनीति पसंद है। देखिए, हमेशा कथन निष्कर्ष वाले क्वेश्चन में ध्यान रखना है कि जब भी हमारे निष्कर्ष में प्रत्येक, सभी ये चीज़ें लिखी हो तो इसका मतलब ये हमेशा रॉन्ग होगा, क्योंकि हम कोई भी चीज़ सभी पे लागू नहीं कर सकते। अगर हमारे कथन में भी लिखा होता है ना कि सभी भारतीयों को राजनीति पसंद है, तो यहाँ पे हम निष्कर्ष में लिख सकते थे कि हाँ प्रत्येक भारतीय को राजनीति पसंद है, लेकिन क्वेश्चन में कहीं पे भी सभी या फिर प्रत्येक ये सब बात हुई नहीं है, तो हम निष्कर्ष में भी इसको सबके लिए लागू नहीं कर सकते। अगर यहाँ पे प्रत्येक की जगह ऐसा लिखा होता है ना कि कई भारतीयों को राजनीति पसंद है, तो हम इसे राइट करते हैं, लेकिन इसने प्रत्येक लिख दिया, सबके लिए ये चीज़ लागू कर दी, तो ये रॉन्ग हो जाएगा। फिर सेकंड आता है, अधिकांश भारतीय दर्शक राजनीतिक मुद्दों पर चर्चा करना पसंद करते हैं। हाँ तो ये राइट है, क्योंकि देखिए हमारा कथन बोल रहा है कि मीडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर क्या है, ये पॉलिटिक्स है। तो मीडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर क्यों है? क्योंकि कहीं ना कहीं लोग इसे पसंद करते हैं। और सेकंड ऑप्शन भी हमारा यही बोल, अधिकांश भारतीय दर्शक राजनीतिक मुद्दों पर चर्चा करना पसंद करते हैं, तो ये राइट होगा। हमारा राइट आंसर क्या होगा? सेकंड ऑप्शन, केवल निष्कर्ष सेकंड अनुसरण करता है। क्वेश्चन आता है हमारा, पिछले दो वर्षों में कंपनी पी के 22% कर्मचारियों को निकाला गया है और सेकंड है पिछले दो वर्षों में कंपनी पी ने अपनी कई प्रमुख संपत्तियों को बेच दिया है। तो देखिए हमारा आंसर क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन, एक और दो दोनों एक उभयनिष्ठ कारण के प्रभाव है। फर्स्ट देखिए फर्स्ट सेंटेंस में भी नेगेटिव बात है कि कंपनी ने 22% कर्मचारी को निकाल दिया और सेकंड में भी क्या बोल रहा है कि कंपनी ने अपनी संपत्ति को बेच दिया, तो ये दोनों एक नेगेटिव इफेक्ट डाल रहे हैं, तो दोनों मतलब किसी न किसी एक कारण के प्रभाव। और देखिए वो एक कारण क्या हो सकता है, मान लीजिए क्या पता कंपनी लॉस में चल रही हो, तभी उसने अपने 22% कर्मचारी को भी निकाल दिया और अपनी संपत्ति को भी बेच दिया, तो ये दोनों क्या है, एक उभयनिष्ठ कारण के प्रभाव है। तो ये हमारा राइट फर्स्ट ऑप्शन हमारा राइट होगा। और देखिए इसमें जो फोर्थ ऑप्शन है, एक और दो दोनों स्वतंत्र कारण है, ये कभी भी हमारा आंसर नहीं होगा। जब भी कथन निष्कर्ष वाले ये क्वेश्चन आए तो इसमें ये फोर्थ ऑप्शन ये कभी भी नहीं होगा, क्योंकि दोनों स्वतंत्र कारण कभी नहीं हो सकते। दोनों स्वतंत्र कारण के प्रभाव हो सकते हैं, लेकिन कभी भी दोनों स्वतंत्र कारण नहीं हो सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कथन, लैपटॉप निर्माण कंपनियों ने हाल ही में लैपटॉप की कीमतों में वृद्धि की, सरकार ने हाल ही में लैपटॉप पर शुल्क बढ़ाया है। तो हमारा आंसर क्या होगा? थर्ड ऑप्शन, कथन दो कारण है और कथन एक इसका प्रभाव है। तो देखिए कथन दो कारण क्यों हुआ, क्योंकि सरकार ने हाल ही में लैपटॉप पर शुल्क बढ़ाया है, तो लैपटॉप पर शुल्क बढ़ेगा तो कंपनी को भी कीमत में वृद्धि करनी पड़ेगी, तभी वो चीज़ें कवर हो पाएगी। तो इसलिए हमारा सेकंड जो है वो कारण है और एक इसका प्रभाव है। सरकार ने लैपटॉप पर शुल्क बढ़ाया, इस वजह से कंपनी ने भी कीमतों में वृद्धि की है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कथन, उत्पादकता में वृद्धि के लिए प्रत्येक सप्ताह पाँच दिन कार्य करने की नीति अपनाएँ। फर्स्ट है, उत्पादकता प्रत्यक्ष रूप से सप्ताह में कार्य दिवसों की संख्या से जुड़ी होती है और सेकंड है, लोग सप्ताह प्रणाली में छह कार्य दिवसों में कठिन परिश्रम नहीं करते। तो देखिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन राइट होगा, केवल धारणा एक अंतर्निहित है। ऐसा क्यों? क्योंकि उत्पादकता प्रत्यक्ष रूप से सप्ताह में कार्य दिवसों की संख्या से जुड़ी हुई है। क्योंकि हमारे कथन में देखो कार्य दिवसों की ही बात की गई है कि अगर सप्ताह में पाँच दिन काम करते हैं तो वो नीति बेस्ट है। तो हमारी फर्स्ट धारणा तो राइट होगी। और लेकिन सेकंड में क्या बोल रहा है कि अगर छह दिवस में कार्य करवाएँगे तो वो कठिन परिश्रम नहीं करेंगे। तो ये चीज़ गलत है, क्योंकि हमारे कथन में कहीं पे भी नहीं लिख रखा कि छह दिन काम करवाने से कठिन परिश्रम नहीं करेंगे या फिर चार दिन काम करवाने से कठिन परिश्रम नहीं करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं दे रखा है। तो जब तक कथन में ये चीजें ना लिखी हो हम इसे सही नहीं मान सकते। हमारा सेकंड धारणा रॉन्ग होगी और फर्स्ट धारणा राइट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कथन, भारत अनेक भाषाओं का देश है और निष्कर्ष। फर्स्ट है सभी भारतीय कई भाषाएं बोल सकते हैं और सेकंड है हर देश में कई भाषाएं बोली जाती है। देखिए हमारा जो फर्स्ट निष्कर्ष है कि सभी भारतीय कई भाषाएं बोल सकते हैं, ये गलत है, क्योंकि पहली चीज तो इसमें क्या वर्ड आ गया सभी, तो हमारे कथन में जो बात कही है वो सभी पे लागू नहीं होती। और दूसरी चीज है कि सभी भारतीय कई भाषाएं बोल सकते हैं, ऐसा तो नहीं लिख रखा। कथन में क्या लिख रखा है, भारत अनेक भाषाओं का देश है, लेकिन इसमें ऐसा कहीं नहीं लिख रखा कि सभी भारतीय अनेक भाषाएं बोल सकते हैं। इसकी जगह ये लिखा होता ना कि कई भारतीय कई भाषाएं बोल सकते हैं, तो हम इसे राइट मानते। जब कभी सेंटेंस में सभी, प्रत्येक, केवल ऐसे वर्ड्स आए तो उन्हें देखते ही रॉन्ग कर देना है, क्योंकि हमारे कथन में लिख रखा हो अगर सभी केवल तो तब तो उसे राइट मानना है, लेकिन कथन में लिख ही नहीं रखा, कॉमन बात कही गई है और निष्कर्ष में ये वर्ड्स यूज आए कि प्रत्येक भारतीय ऐसा कर सकता है या केवल भारतीय लोग ही ऐसा कर सकते हैं, तो हमेशा वो हमारे सेंटेंस रॉन्ग होंगे। और सेकंड ऑप्शन क्या बोल रहा है हमारा, हर देश में कई भाषाएं होती है। तो देखिए हमारे कथन में सिर्फ और सिर्फ भारत देश की बात कही है, किसी दूसरे देश की बात ही नहीं कही गई है, तो हम कैसे किसी और देश के बारे में डिस्कशन कर सकते हैं, तो ये भी हमारा रॉन्ग होगा। हमारा राइट आंसर क्या होगा, सेकंड ऑप्शन, न तो निष्कर्ष एक और न ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। रामू मई में यात्रा करने के लिए अप्रैल में रेल आरक्षण करता है और धारणा है। फर्स्ट है रेल आरक्षण एक महीने पहले किया जा सकता है, तो हाँ ये बात एकदम सही है, क्योंकि रामू भी क्या कर रहा है, मई में उसको यात्रा करनी है लेकिन वो अप्रैल में ही रेल का आरक्षण करवा रहा है, तो यानी एक महीने पहले टिकट्स ले रहा है और मिल रहे हैं टिकट्स, तो फिर हमारा फर्स्ट ऑप्शन तो राइट होगा। और सेकंड क्या बोल रहा है, मुंबई से हैदराबाद के लिए कई ट्रेन है। देखिए हमारे कथन में कहीं पे भी मुंबई या फिर हैदराबाद का डिस्कशन नहीं हुआ है, तो जब तक कथन में जिस बारे में नहीं लिखा हो उसके बारे में हम निष्कर्ष में कभी भी डिस्कशन नहीं कर सकते, तो हमारा सेकंड तो रॉन्ग होगा। इसलिए हमारा राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन, केवल अवधारणा एक निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कथन, वर्ष 2013-14 के दौरान दो सौ पैंसठ पॉइंट जीरो चार मीट्रिक टन की तुलना में वर्ष 2014-15 के दौरान भारत में खाद्यान्न उत्पादन दो सौ बावन पॉइंट छह आठ मिलियन टन है। निष्कर्ष, यह पहली बार है जब खाद्यान्न का उत्पादन पिछले वर्ष की तुलना में कम हुआ है। देखिए हमारे क्वेश्चन में क्या कहा, 2013-14 में दो सौ पैंसठ मीट्रिक टन होता था और 2014-15 में दो सौ बावन हुआ, यानी दो सौ पैंसठ से दो सौ बावन कम हुआ है, यानी हमारे जो उत्पादन में कमी आई है। लेकिन निष्कर्ष क्या बोल रहा है कि यह पहली बार ऐसा हुआ है कि खाद्यान्न में पिछले वर्ष की तुलना में कमी आई है, तो ये सरासर गलत होगा, क्योंकि हमें क्या पता पहली बार हुआ, क्या पता 2013-14 से पहले और भी ऐसा हो रखा हो, 2010 में, 2009 में पहले भी ऐसी घटनाएं हो रखी हो। जब तक कथन में इस बारे में डिस्कशन ना हो हम निष्कर्ष में इसे नहीं मान सकते हैं। तो हम अगर हमारे निष्कर्ष में ऐसा लिखा होता कि अब की बार पिछले वर्ष की तुलना में कमी आई है खाद्यान्न में, तो हम इसे जरूर राइट मानते हैं, लेकिन इसने क्या लिख दिया कि ऐसा पहली बार हुआ है, तो इस वजह से हमारा सेंटेंस रॉन्ग हो गया। देखिए Reasoning में क्वेश्चन इजी होते हैं, बस हमें कुछ वर्ड्स के ऊपर फोकस करने की जरूरत रहती है। हम फटाफट में क्या पढ़ते हैं कि पिछले वर्ष की तुलना में कमी हुई और हम टिक करके आगे बढ़ जाते हैं, तो ये गलत हो जाएगा। हमें सेंटेंस को ध्यान से पढ़ना है और ये जो वर्ड्स लिख रखे हैं ना, पहली बार, सभी, प्रत्येक, केवल, ये सब ये सब वर्ड्स बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, इन्हीं के ऊपर सारा गेम टिका होता है। अगर इनको आपने ध्यान से देख लिया, ध्यान से समझ लिया, तो आप आराम से राइट करेंगे आंसर।
नेक्स्ट आता है, सरकार ने किसानों को पर्याप्त उपलब्ध नहीं करवाया। तो देखिए हमारे सेंटेंस में भी ये बात ही नहीं हुई है कि सरकार ने ऋण उपलब्ध करवाया या फिर नहीं करवाया। तो जब कभी भी कथन में इस बारे में कोई डिस्कशन ही ना हो रखा हो तो हम निष्कर्ष में उसे नहीं मान सकते। कथन और निष्कर्ष में हमेशा ध्यान देना है कि जो चीज़ कथन में लिख रखी है उसी के अकॉर्डिंग हमारा निष्कर्ष होना चाहिए। लेकिन वही अगर अवधारणा होती, कार्यवाही होती, तो उसके लिए हम मन से बता सकते कि भाई हाँ ये चीज़ सही है, ऐसा भी डिसीजन लिया जा सकता है, ऐसी कार्यवाही की जा सकती है। लेकिन निष्कर्ष में हमेशा जो चीज़ कथन में लिखी होगी वही चीज़ मान्य होगी, उसके अलावा कुछ भी नहीं माना जाएगा, चाहे वो कितना भी सही हो। तो हमारा आंसर क्या होगा? थर्ड ऑप्शन, यदि न तो एक और न ही दो अनुसरण करता।